हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। डिफेंस लेबोरेटरी स्कूल से शिक्षक भर्ती का एडवर्टीजमेंट जारी कर दिया गया है। बीएड, डीएड, डीएलएड पास कैंडिडेट बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट की अगर हम बात करें, प्राइमरी टीचर्स में सभी सब्जेक्ट की vacancy है। ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स में भी जो है सभी सब्जेक्ट की vacancy है। इसके अलावा भी जो है वो कई पोस्ट हैं जहां आवेदन किए जा सकते हैं। सीटेट या टेट जो है वो बिल्कुल कंपलसरी नहीं है। तो चलिए देख लेते हैं एडवर्टीजमेंट। तो नेम ऑफ पोस्ट सबसे पहले प्राइमरी टीचर्स की vacancy है, to teach all subjects for primary classes. सभी विषयों की vacancy है प्राइमरी क्लासेस के लिए। सबसे अच्छी बात क्या है कि प्राइमरी टीचर्स में डीएड वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, बीएलएड वाले भी अप्लाई कर सकते हैं एंड बीएड वाले भी यहाँ पर एलिजिबल हैं। तो ट्वेल्थ आपका 60% मार्क्स के साथ में होना चाहिए और ग्रेजुएशन अगर आपने किया हुआ है तो 50% मार्क्स के साथ में मांगा गया है। एक साल का अनुभव मांग रहे हैं। प्राइमरी क्लासेस को आपने एक साल पढ़ाया है कहीं पर भी किसी भी स्कूल में तो बिल्कुल एलिजिबल है। डिजायरेबल में यानी अन्य में है सी टेट या टेट क्वालिफाई अगर आप हैं तो अच्छी बात रहेगी, नहीं भी हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि ये एसेंशियल क्वालिफिकेशन नहीं है। टीजीटी में इंग्लिश सब्जेक्ट के लिए ग्रेजुएशन 50% मार्क्स के साथ में आपकी होनी चाहिए और इंग्लिश आपने तीनों साल ग्रेजुएशन में इलेक्टिव सब्जेक्ट के रूप में पढ़ा हो, साथ में बीएड और केवल एक साल का अनुभव, ज्यादा नहीं, केवल एक साल का अनुभव जो है सेकेंडरी क्लासेस को पढ़ाने का, ठीक है। तो जो कंपलसरी क्वालिफिकेशन है वो तो यहाँ पर होनी ही चाहिए। हिंदी के लिए भी यही है, ग्रेजुएशन 50% मार्क्स के साथ में, हिंदी आपने तीनों साल पढ़ी हो ग्रेजुएशन में, बीएड चाहिए और एक साल का अनुभव होना चाहिए। किसी भी जो है पब्लिक स्कूल में पढ़ाया हो आपने, कोई भी स्कूल में। टीजीटी तेलुगु की vacancy है तो इसमें भी जो है यही मांगा गया है, ग्रेजुएशन 50% मार्क्स के साथ में, बीएड और एक साल का अनुभव। सोशल साइंस की vacancy है, सोशल साइंस में bachelor degree in social with at least 50% marks, 50% marks के साथ में ग्रेजुएशन और तीनों साल आपने जो है सोशल साइंस के जो सब्जेक्ट्स होते हैं, हिस्ट्री, geography, polity, इकोनॉमिक्स, ये आपने पढ़े हो तीनों साल, कोई भी एक सब्जेक्ट, बीएड चाहिए और एक साल का अनुभव, यानी सोशल साइंस के कोई भी जो सब्जेक्ट है वो आपने तीनों साल पढ़े होने जरूरी है। इसी तरीके से मैथ्स की है, साइंस की, कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर में आप देख लें, एसेंशियल क्वालिफिकेशन है एमएससी वाले या बीएससी वाले, साथ में पीजीडीसीए किया है तो बिल्कुल एलिजिबल है। बीएससी कंप्यूटर साइंस वाले, एमएससी कंप्यूटर साइंस वाले, MCA, BCA, MSc electronics with computer science, MSc IT, BE computer, post graduate degree with O और ए लेवल फ्रॉम डॉइक। अभी ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने किसी भी सब्जेक्ट में पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री ली है और उनके पास जो है ए लेवल या ओ लेवल का डॉइक है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए PET, physical education teacher, primary level के लिए चाहिए, ट्वेल्थ फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ में और डिप्लोमा फिजिकल एजुकेशन में या फिर इसके समकक्ष कोई योग्यता है तो भी चलेगा। तो ये क्वालिफिकेशन, पोस्ट और सब्जेक्ट। vacancy जो है defence laboratories educational society, Kanchan Bagh, Hyderabad 58, यहां से आई है। ठीक है, परीक्षा नहीं है, केवल इंटरव्यू ही है, interview for the post of teachers. तो अप्लाई जो है वो आप कब कर सकते हैं? ये जो है बिल्कुल प्योरली कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पर है, basis for the academic year 2024-25। Registration करने के लिए आप लोगों को अप्रैल पंद्रह, पंद्रह अप्रैल 2024 मंडे से लेकर अप्रैल 2024 ट्यूसडे तक सुबह 10 बजे से 5 बजे तक स्कूल्स के वर्किंग डेज में आप लोगों को जाना है। ठीक है, स्कूल में ही जाना है, वहीं पर रजिस्ट्रेशन होगा। तो जो कैंडिडेट हैदराबाद के हैं वो अप्लाई कर सकते हैं, आसपास के स्टेट के कैंडिडेट अगर इच्छुक हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। इंटरव्यू की date जो है वो कब रहेगी, तो यहां पर आप देख लें 28 अप्रैल संडे एंड 5 मई संडे। ठीक है, और सैलरी जो है इन्होंने नहीं बताई है नोटिफिकेशन में। सैलरी की जो आप लोगों को जानकारी इंटरव्यू के समय ही मिल पाएगी। तो जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे, defence laboratories school Kanchan Bagh Hyderabad, cbse school है ये। यहाँ पर रिक्रूटमेंट रिलेटेड टू टीचर्स दिया हुआ है, बट आप लोगों को बहुत पुरानी एडवर्टीजमेंट देखने को मिलेगी जो 2021 में आई थी। ठीक है, इसको नहीं देखना है, जो मैंने आप लोगों को अभी दिखाई है बिल्कुल फ्रेश एडवर्टीजमेंट है, नया विज्ञापन है जो कि न्यूज़पेपर में आया है, तो आपको इसे देखना है। अदर स्टेट के कैंडिडेट बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं।